हलो बच्चों, वेलकम अगली, आज मैं आपके सामने नंबर सिस्टम लेकर प्रस्तित हुई हूँ, तो हम आज नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, नंबर सिस्टम हमारे कम्पेटर की लेंग्विज है, चुकि कम्पेटर जो है हम दों की अपनी भाषा नहीं समझता है कम्पेटर की अपनी एक अलग भाषा होती है, यूजर किसी भी प्रकार्थी भाषा का प्रियोग करता है, तो कम्पेटर हमें एक इंटर्प्रेटर नाम पर सौफ्प्वेर होता है, जो उसे कम्पेटर की भाषा में चेंज कर देता है, अर धाक जब हम mathematics या हिंदी या विटर की अपनी लेंग्वेश है इसमें 0 तथा बन केवल दो ही अंकों का प्रियोग किया जाता है अने किसी भी अंक का प्रियोग नहीं किया जाता है दो अंक होते हैं इसलिए इसका आधार भी दो होता है अगला नंबर सिस्टम है डेसिमल नंबर सिस्टम डेसिमल यानि 10 लों पढ़ा लिए 10 यानि जिसमें 0 से लेकर 9 10 अंकों का प्रियोग होता है वो देसिमल नंबर सिस्टम खेलता है और चुकि इसमें 10 नंबर हैं इसलिए इसका आधार भी 10 होता है अगला है octal number system octal का 8 होता है अर्थाथ इसमें 8 अंक होंगे 0 से लेकर 7 तक कुल 8 अंकों का प्रयोग किया चाहेगा 8 अंकों उन्हें के एक अड़ इसका आधार भी 8 होगा अगला है hexadecimal number system hexa का 8 होता है 6 अगर 6 और decimal का 8 होता है 10 जो अभी मैंने थोड़े दिर पहले आपको बताया तो कुल मिलाव का इसमें 0 से लेकर 9 और A से लेकर after कुल 16 अंक और alphabet का प्रयोग किया जाता है hexadecimal का अर्थ यहां पर 16 होता है तो 16 अंक होने के कारण इसका आधार भी 16 होता है अब computer किस प्रकार से user की भार्षा को अपनी भार्षा में change करेगा को हम देखेंगे यानि अगर user 10 mathematics का गणित का कोई अंक लिखता है 23 47 107 तो उसको binary भार्षा में किस प्रकार से change करेगा तो हम convergence सीखेंगे कि decimal number system को किस प्रकार से binary, octal और hexadecimal में change किया जाता है तो मैं आप ध्याम देने की आउशक्ता है यहां पर कि किस प्रकार से convergence किया जाता है ध्याम दिजीगा यह है decimal number 35 और decimal number का हमने बताया था, उसका आधार 10 होता है और अब हम इसको किस में change करेंगे binary यानि जिसका आधार 2 होता है उसको हमें change करना है decimal को binary में change किस प्रकार से change करेंगे, देखिए यह भाग विदी से change होता है mathematics में आपने भाग करना चीखा होगा वही फॉर्मेट जहर वो यहां पर भी है तो 35 लिखेंगे उसके बाद इसको 2 से डिवाइड करेंगे 2 से डिवाइड करने पर हम आपको तुड़ा यहां बता देते हैं कि किस प्रकार से आपको यहां अंसर लिखना है आप देखेंगे यहां पर जो आपका भागफल है 17 उसको हम यहां लिखेंगे और जो शेषफल है वो यहां चला जाएगा इसी तरीके से हमें पुरा भागविदी चलाना है 2 एच जा 16 और रिमेंडर शेषफल फिर से बनाया है फिर भाग करेंगे 24 जा 8 और शेषफल आगया आपके बार 0 फिर भाग करेंगे 224 और शेषफल 0 आगया फिर करेंगे 21 जा 2 और शेषफल 0 फिर करेंगे 2001 यह हमें भागदप्त करना है जब तक हमारा भागफल 0 नहीं आता है अब इसा उत्तर हम नीचे से उपर की ओप लिखेंगे कहां से लिखना स्टार्ट करेंगे यहां से 1000011 तो इस प्रकार से हमारा यह binary नंबर आ गया decimal number से हमने किसमें चेंज कर दे हैं इसको binary नंबर गया तो इसमें हम अपने उत्र की जांच भी कर सकते हैं और या मैं आब मॉत्ते से डजिमल में लोटारच सकते हैं तो यह हुआ आपका अटव को ऑकी मिंध हेड़े में चिंज करना लुए जबी आसद पर सकते हैं कि यहां पर आप कोई भी बाइंडी नमर लीजिए अपने वर्जी से उसको हम किसमें चेंज करेंगे हैं कि बाइंडी दिया है और किसमें चेंज करना है हमें इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा इस तरी से आप इसको लिखेंगे और राइट हैंड में जिसमें हमारा पैन है वहीं से इसकी पावर लगाना शिरू करेंगे जिर्ओ वान तू और थ्री आप्टमेटिक्स में घात जिसको हम बोलते हैं सी का प्रियों यहां पर करेंगे तो इसके लिए हमें जो नंबर हमारा दिया गया हो गाए हो मदिपलायकर रहेंगे से और उसकी पावर प्लस 0 मुल्टिप्लाए 2 उसकी पावर प्लस 1 मुल्टिप्लाए 2 उसकी पावर प्लस 1 मुल्टिप्लाए 2 पावर 0 तो देखेंगे इसको 3 टाइमस मुल्टिप्लाए करेंगे इसको 2 टाइमस मुल्टिप्लाए करेंगे इसको 1 टाइमस और प्लस 1 ध्यान देंगे जब पावर जीरो होती है तो उसका मान वन होता है हमेशा जब भी घात जीरो होती है तो उसका मान वन होता है अब इन सब को हम मैंटिप्लाय करके लिखेंगे तो इसकी मंटिप्लाय हो भी 8 प्लस 0 प्लस 2 प्लस 1 तो यह हमारा हिसको में टॉटल कर देंगे है पर 11 तो यह हमारा डैसिमल नमबर आग ़िए हमने अब यह किसे starring को किसमें चेंच कर दिया है देशिमल नमबर आप अपने उत्तर की जाच करना चाहते हैं तो देशिमल तो बाएं भी फिर से करके देख सकते हैं आपको बदा चल जाएगा सब्सक्राइब करें तो फाइजर एंट तू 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 बंजब तू जिरो तो बन जिरो यह हमारा उत्तर यहां पर चेक कर होगी यहां से इस वरकाल से अब अपने उत्तर की जाच भी पर सकते हैं आगे देखते हुँ किसी भी डैसिमल नंबर को कि ओक्तल में चेंज करेंगी बदाध हां आधार से हम यहां पैचान रहेंगे। इस कोण सा हैं और हम एके समें इसको चेंज करना है तो अक्तल का आर्थ आठ है तो हमें यहां पर आठ से ही डिवाइड करना होगा कि इसमें भी फार्मुला होगा जो भी यहां रताया था आप डिवाइड करके अलग से देख सकते हैं तो यहां पर वही बागफल यहां आएगा और शेशफल यहां आजेगा इसको फिर आप आठ से डिवाइड करेंगे यहां पर अगर आपको डिवाइड कर सकते हैं तो आप डिवाइड करके देख सकते हैं तो आपको यही फोर्मला बार बार करना है 14,4 फिर बचा है आपका 14,14 फिर आप करके देख सकते हैं इसको भी आपको तब तक डिवाइड करना है जब तक की बागफल 0 नहीं आ जाता है आमसर फिर वही नीचे से उपर की योग 1, 6, 4, 3 और हमारे नमबर था डैसिमल नमबर 9, 31 और इसके नीचे आधार लगा देंगे 8 अब हमारा जो डैसिमल नमबर था वो अक्टल में चिंच हो गी है आगे देखते हैं कोई भी एक ओक्टल नमबर लेंगे और उसको हम डैसिमल में चेंज करेंगे ज्यान देंगे ओक्टल नमबर में यहां 7 के बाद कोई अगला आउंट नहीं आएगा अठाक नमबर 8 और 9 का प्योग नहीं होता है तो इसके लिए भी वही इस तरह से लिखेंगे और राइट हैंड में जिस साथ में आपका पैन हो जाए उती हाथ से पावर लगाना शुरू करेंगे 0, 1, 2 इसको फिर वही 8 से मुल्टिप्लाइ प्लस 3, 8 से मुल्टिप्लाइ प्लस 5, 8 से मुल्टिप्लाइ जिरू 8 मुल्टिप्लाइ 8, प्लस 3 मुल्टिप्लाइ 8, प्लस 5 मुल्टिप्लाइ वही अगर पावर 0 है तो उस तामा 1 हो जाए गा तो यहां फिर इसके multiply करेंगे आप इसका सब का total करेंगे 93 तो हमने octal number को हमने decimal में change कर गया है 93 तो यह एक octal number system आ गया है जिस वरकार से हमने decimal to binary किया था उसी तरी से decimal to octal किया है अब last है hexadecimal decimal to hexadecimal यहां पर आप कोई भी number लिख सकते हैं एक decimal number और उसको हमने hexadecimal में change करना है तो इसके लिए हमें 16 से divide करना होगा 539 को हम 16 से divide करें यही है बड़ा number है तो आप इसको यहां पर divide करके देख सकते हैं तो ही है शेशफल भागफल यहां आएगा और शेशफल यहां रहेंगे ध्यान देंगे हमने बताया था कि hexadecimal में alphabets का भी प्रियोग होता है और थार्थ A, अगर 10 के लिए 1 प्रियोग होता है, B के लिए 11, C के लिए 12, D के लिए 13, E के लिए 14, F के लिए 15 का प्योग किया जाता है यदि आपका शेशफल, नमबर 9 से ज्यादा आता है, तो उस शेशफल को आप अलफाबेट्स में खल्वट कर देंगे, तो यहाँ पर 11 का मान जो है, वो भी है फिर से याँ डिवाइट करके आप देख सकते हैं 2 आगया, 1, फिर से भी बैइट करेंगे, 0 और 2, इसका भी हाँ से आप नीचे से उपर की और देंगे 2, 1 और B, 11 की ज़ेंगे हम क्या लिखेंगे, B, तो यह हमारा हेक्जाडेसिमल नमबर रह गए है जिस परकार से हमने डेसिमल टू, बैइंडरी, डेसिमल टू, आपकल, उसी परकार से डेसिमल टू, हेक्जाडेसिमल चेंज कर सकते हैं और लास्ट जो है वो हम बताएंगे हेक्जाडेसिमल टू, डेसिमल में किस परकार से चेंज कर सकते हैं हेक्जाडेसिमल में या कोई भी नमबर हो सकता है, अल्फाबैट्स भी हो सकता है और नमबर भी हो सकता है लाइक, ए, वान, बी ये एक हेक्जाडेसिमल का नमबर है और इसको हम डेसिमल में चेंज करेंगे सेम है, ए, ए के लिए मान था 10, 1, 1 रहेगा और बी के लिए मान है 11 तो 10, 1, बी वहीं पावर लगाएंगे, बी का मान है 11, 0, 1, 2 वही 10, 16 की पावर 2, प्लास 1, 16 की पावर 1, प्लास 11, 16 की पावर 0 इसमें भी वही फॉर्मेट है, जे साथ में पहल होता है, वहीं से हम पावर लगाना शुरू करते हैं वहीं मल्टिप्लाय करेंगे, 16 मल्टिप्लाय है 16, प्लास 1 मल्टिप्लाय है 16, प्लास 11 मल्टिप्लाय है 1, क्योंकि मान 0 और वैल्यू जीरो है तो इसका मान 1 हो जलेगा यहां आप आप इसको प्लास करके देख सकते हैं 257, यह एक डेसिमल नमबर हमारा आ गया है हमने हेक्जा डेसिमल नमबर को डेसिमल नमबर में चेंज किया है उमीद करती हूँ आप सब को यह नमबर सिस्टम समझ जाया होगा कि किस वकार से यूजर अपनी भाशा को कंप्यूटर की भाशा में बदलता है बले ही हमें इसको चेंज करने में टाइंग लगता है लेकिन अंड़ इनको बहुती चंग सेकिंडों में इसका प्रियोग कर देता है और परिवर्तन का कार्या बहुत ही कम समय में क्योंकि अंड़ूटर की वीशेशता ही है कि वह उस्वीटली कार्या करता का झाल झाल